शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें हम सब की और आख उठाकर देखें तो यह उसका अधिकार है और अगर उसको इसमें कोई दोश्ट दिखाई दे और वो अंगुली उठाए तो उसके शक को दूर करना हम सब का करतव यह है यह है श्री विलास्रावत चोधरी यह सा क्या आप जानते हैं श्री चोधरी स्टेट मिनिस्टर है आज इन पर तरह तरह के इलजाम लगे हुए हैं का जाता है कि इनकी रतलाम की दवाई बनाने की फैक्टरी में बीमारों को ठीक करने वाली दवाईयां तो कम बनती हैं लेकिन नौजवानों को मौत के मुँमे धेकलने वाली मेंडरिक्स, कोकेन और ब्राउन शुगर कुछ ज्यादा ही बनती हैं भाई भतीजावाद और भष्टाचार के इलजाम भी इन पर हैं दरसल इनकी एक CBI इंक्वाईरी कराई गई थी लेकिन इससे पहले कि इंक्वाईरी की रिपोर्ट सरकार तक पहुँचे नजाने वो फाइल सीक्रीट कस्टडी से कब और कैसे गायब हो गई सिर्व इतना ही नहीं उस इनक्वाईरी से जुड़े हुए सारे आफिसर्स एक बस एक्सिनेंट में उस वक्त मारे गए जब वे डिपार्टमेंट के किसी काम से पूना जा रहे थे वे सब लोग एक ही बस में क्यों और किसकी प्लानिंग से एकथा हुए थे ये पहली आज तक पहली ही बनी हुई है विलासनाव चोधरी पर लगे इल्दाबात में कितने सच्चाई के करीब हैं और कितने शक की इसका फैसला करने के लिए सेंटर ने एक इनक्वाईरी कमिशन बिठाने का निरने लिया है इस कमिशन को अपने रिपोर्ट त्री महने का इंदर देनी होगी कमिशन के चेर्मन होंगे रिटार्ड जस्टिस क्रिश्नकांद धर्मादिकारी वल दी बेस्ट टेंक्यू साह सिधार्थ क्रिश्नकांद धर्मादिकारी नेम सिधार्थ धर्मादिकारी सान ओफ क्रिश्नकांद धर्मादिकारी एजुकेशन बीकॉम पासिंग मार्क्स 88% क्रिश्नकांद धर्मादिकारी भाई ये क्रिश्नकांद धर्मादिकारी वही तो नहीं है 65 के IES के बैचवाले मौनाराबाद के जी आच्छा अरवे वो तुम मेरे बच्पन के दोस्त है अच्छी तरह जानता हूने तो तुम उनके बेटे हो लेकिन एक पाटी में उनसे मुलाकात हुई थी वहां कह रहे थे वो कि उनका बेटा तो किसी पुलिस ट्रेनिंग कॉलिज में ट्रेनिंग ले रहा है वो मैं नहीं हूँ अच्छा तो तुम्हारा चोटा भाई होगा मेरा कोई चोटा भाई नहीं है वो दूसरा है दूसरा सोतेला होगा अच्छा तो इसका मतलब यह हुआ कि किष्ण कान जी के दो बीवियां है बले छपर उस्तम देख ले ऐसी लगते हो तो नहीं थे अब तो पांचे उंगल्या घी में हैं खुब मज़े उड़ा रहे होंगे यह बताओ तुम लोग सभी कठे रहते हो या अलग अलग आप मेरा इंटर्व्यू ले रहे हैं या मेरे पापा का अरे बेटा एकी स्कूल में कई साल ही कठे बड़े हैं उनके बारे में जानकारी लेना चाहता हूं भाई ये बताओ कि ये किशल खांची किस औरत के साथ ज्यादा रहते हैं यू पास्टर्ड फिकर मत करो सिना है कि जोगेना हमें देखकर के हम एक मंत्री होकर आपके ऑफिस में खुद आये हैं तबीयत खुश हो गई ये सुनकर जब हमें पता लगा कि आप इंक्वारी कमिशन के चेर्मेन लुक्त हुए हैं बेढ़ जाओं हमारे देश में इमानदार और सच्चे आदमी की कोई कदर नहीं करता अब देखिए ना आप जैसे क्लास वन गजिटेड आफिसर के लिए सरकार ने क्या किया आपको इस केस में कितनी दौर धूप करनी पड़ेगी कम से कम आपको एक एर कंडिशन गाड़ी तो दे देदें खेर कोई बात नहीं मैं अपनी तरफ से आपको एक इंपोर्टेड एर कंडिशन गाड़ी भेंट करता हूँ सक्सेना साफ जी इनको गाड़ी की चानियां दे दीजिए बस अब आप जल्दी से इंक्वैरी की रिपोर्ट सरकार को भेज़ दीजिए और फिर मेरी तरफ से परिवार सहित सुर्जर रेंग घूम आई वहां मैं बैंक का इंतिजाम भी करवाज मुगा पिला सुराव जी आप थोड़ा अपने दाएं घूम जाईए जी हाँ वो कैमरे में चेहरा पूरा आजाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा मंदरी जी जब मुझे इस इंक्वारी कमिशन की जिम्मेदारी दी गई तो मैं सोच रहा था कि इतने बड़े आदमी के खिलाव गवाही कौन देगा पर देखे के कमाल आज ही मैंने आपके इंक्वारी जुरू की और आज ही विलास राव चौधरी खुद अपने खिलाव गवाही देने चला आया मेरे खैल से इस फिल्म से अदालत कम से कम इतना तो मान लेगी कि इतनी बड़े रिश्वत देने का मतलब है कि दाल में जरूर कुछ काला है पहले तो आपको अदालत में यह साबित करना होगा कि यह रिश्वत है दुनिया जानती है कि लोगों की मदद करना और दान देना विलास राव चौधरी की आदत है एर कंडिशन कार सुचले लेंड की सैर बैंक का काम इतना बड़ा दान तो कोई दानवीर भी नहीं दे पाया है मंत्री जी आपको पसीना आ गया है एर कंडिशन की आदर जो है और उनफॉर्चनेटली यह ओफिस एर कंडिशन नहीं है लेकिन आप आदर डाल लीजिए क्योंकि हिंदुस्तान की जीलियां भी एर कंडिशन नहीं हुई है और आप वहां बहुत जल जाने वाले है धर्मादिकारी जिलाव मत तुम जा सकते हो लासनाव चौधरी तुम्हारी एर कंडिशन कार की चावी क्रिशन कांद धर्मादिकारी एक बात याद रखना विलासरो चौधरी के खिलाव तुम्हें कभी कोई सुबूत नहीं मिलेगा जल कर नुकर में मिलेगा भाईया आज का अख्पार पढ़ा था क्यों ऐसी क्या बात है इसमें पापा को विलासरा विंक्वारी कमिशन का चेर्मेन मनाया गया है कितनी बड़ी जिम्मेदारी सौपी गई है पापा को जो आदमी बाइस साल से अपनी घर के जिम्मेदारी को नहीं नहीं भापाया वो दूसरों के जिम्मेदारी क्या नहीं भाएगा सिधार आगे बेठे मा तुम सोईनी अभी तक नहीं तेरा ही इंतजार कर रहे थी ला मैं खाना-गरम दू रहने दो मा तेरा इंट्रवियू क्यasm रहा ? ओफो मा छोड़ो ना इंट्रवियू को तेरे पापा काफी देर तक तेरा इंतजार करते रहे कह रहे थे बहुत ज़रूरी काम है, कल उस घर बुलाया है क्या हुआ, खाना तो खाले सिधात, मैंने कुछ कहा तुझे, तेरे पापा ने तुझे बुलाया है क्यों, दादी मा के ताने सुनने के लिए अगर वो तुमें ताने देती हैं, तो इसमें तुमारी बेज़ती नहीं होगी कुछ भी हो, वो तुमारी दादी है लेकिन उन्होंने कभी मुझे अपना पोता नहीं समझा भीया मैं जानता हूँ, तुम क्या कहना चाहती हो यही ना कि मैं पापा को मिलने जाऊं तुम क्या समझते हो, मैं जानती नहीं कि तुमारी दिल पर क्या बीट रही है भीया मेरी लीना से ही अपने लीना से ही पर मा के खादिर उसकरचा सकते हो उसके चेरे पर तुम्हारे जाने से मुस्कुराहट आजाएगी भैया तुम्हार येखो आजाएगी टूमाना ये वामाएप। पापा है पाप ने तुम्हार ये पुम्हार आ ये ये वार। तुम सुबह सुबह अपनी मनूज सूरत लेकर यहां क्यों आये हो अभी तो महीना पुरा नहीं हुआ पहली तारिक को बाहत देने हैं मुझे पापा ने बुलाया है पापा ने बुलाया है नचाने क्या जादू कर दिया उस औरत ने मेरे बेटे पर सारे खांदान की इजट म सिदार्थ बेटा कल जो तुने मिस्टर करे के साथ हरकत की अच्छा नहीं किया अपने गुस्से पर काबू करना सीखो मैंने तुम्हारे लिए का अच्छी नौकरी का इंजाम किया है इस आदमी से मिलेना लेकिन उसे यह मत बताना कि तुम मेरे बेटे हो नास्ता ठंडा हो रहा है तरसल यह आदमी रुकमनी का मसेरा भाई है अच्छा पिटे उसकी यहां आने की हिम्मत कैसे हुई मा कभी कभी तुम सिधार्त मेरा अपना खून है मेरा अपना बेटा है पर मेरा पोता कभी नहीं हो सकता हाँ हाँ पता हो तुम्हारा कोई नहीं लगता इसले बाइस साल से तुम्हारी लगातारे रच सुनते सुनते मेरे कान पक गए उसे पैदा करके मैंने तुम्हारे वंच को कलंकित किया तुम्मारी मर्यादों को मिट्टन मिला दिया आज सुनलो मा अगर उस परिवार को अधिकार नहीं मिला तो उसकी व'Tज़ा कुम होग अगर मैंने तुल सी को अपनाया है तो उसकी वैज़ा तुम हो ना तुम्हारी आउंकों मैंने पोथे की चाहद देखे होती। जिन्दी के पर इस गुटन का सामना करना पड़ता हाँ पता है लेकिन अब वो दिन भी दूर नहीं जबके मां बेठे दोनों हमाई जादा तक में हिस्सा लेने चले आएंगे मां तुलसी ने कभी रुकमनी के अधिकारों को छीनने की कोशिश नहीं की उसने तो हमें अपनी क और याद रखना इस घर का और हमारे वंच का हगदार सिर्फ गौतम है मेरी बहू और तुमारी धर्णपत्नी रुकमनी की कोख से पैदा हुआ गौतम गौतम कृष्नकांत भर्मादिकारी भर्मादिकारी पूड़ नहा हमाला है बहाँ नहा हमालाई आए कर दोर से जैं कर दो एकर दो यह आए हुआ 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 है कर दोखूक है राद, ठाद!ौहाद पांग, यजा झाल, ँचा हूाँ! फंग भार थाद Сबड़ी, तstaVictor! गौतम, अगर तुम धर्मादिकारी की बेटे नहीं होते, तो अभी तक मैं तुम्हारे खिलाफ बहुत सीरियस एक्षिन ले चुका होता हूँ I'm sorry sir It's too use being just sorry अगर तुम्हारे घर में कोई problems है तो उसकी frustration इस तरह थोड़ी निकालते है Control, अपने आप पे control रखना सीखो, अभी तो तुम्हारे करियर की शुरुआत है और बेटे, एक कमिशनर की हैसियत से नहीं है, बलके तुम्हारे बाप की दोस्त की हैसियत से, मैं तुम्हे एक सलाह देना चाहूँगा कि अगर तुम अपने बाप की इज़त को बढ़ा नहीं सकते तो उसे कम भी न करो तुम्हें शायद मालूम नहीं कि इस चहर में तुम्हारे बाप की कितनी इसत है You may go now Sir आप से एक रिक्वेस्ट है आइंदा से आप मेरे पापा के बार में यादना दिलाए तुम कितना कैरी थी इस बार बिजली का बिल कितना है 180 रुपए 180 रुपए है ये और ये 400 रुपए तेरे लिए है मेरे लिए है हाँ वो तु कहरी थी ना कि कोई पंजाबी सूट चाहिए तुझे रख ले रख ले अब रहने भी दीजे शादी के बाद सलवार कुर्ता पहनेगी या सारी अरे तुलसी मेरे दो बेटे हैं लेकिन पेटी तो एक ही है इसलिए जब तक ये अपने बाप के घर में है ये वो पहनेगी जो इसका दिल करेगा हाँ जब ये अपने ससुलाल चली जाएगी तो वो पहनेगी जो इसके मियां का दिल करेगा ठीक है मगर अब आप पिना बंद करिए ओफ ओफ तुलसी कमाल है आज अपनी बेटी का रिष्टा इतने अच्छे घर में करके आया हूँ तो क्या मैं दो पैक पिना प्यूँ हाँ अच्छा मैं चलता हूँ तुलसीया पापा आप से ररुकी मैं सिधात को भेजती हूँ बहु आपको छोड़ाएगा अज नहीं नहीं ऐसी का जोड़त है मैं चलाएगा सिधात उन्हें उस घर छोड़ा सिधात जाकर बोल दो उन्हें अगर नशे के हालत में गाड़ी नहीं चला सकते तो वापस जाने के लिए अपने लाडले गौतम को साथ ले आया करें मैं नहीं जाता हूँ लाडले तो उनके तुम भी हो लेकिन उनकी बदकिस्मती है कि उनकी प्यार को तुमने कभी समझा नहीं ठीक है मैं ही टैक्से से उन्हें छोड़ाते हूँ मां तू चुंपकियो और मैं जानता हूं तुम इस से नाराज है कि एक लिए जिन्दगाट का चांद है मैं जानता हूं मैं तेरे तेरे लिए अच्छा बाप सावथיד नहीं हो सकता गौतम difficult मैं तेरी मां के लिए अच्छा पती ज़रूर आपित हुआ हूँ मेरा यगीन करो, यगीन करो, गौतम बिटा, मैं गौतम नहीं हूँ अमा ठीक हूँ, ठीक हूँ, ठीक हूँ लगता है तेरे पापा आगय है, आया नहीं, लाया आगया है शराब की नशे में धुद करके भेजाया है उसे हे भगवान, ये मा बेटी ना जाने कौन से जनम की दुश्मनी निकाल रहे हमारी खांदान से ता करके से नहीं? ता कर रहे हमालो करो मेंस बादे थाणाया है एए, घग झाली जादा हो वात पटुश्सक बाली। अज़ कर लेपा की ले एए कर दो प्योंखिया कर दो है तो कर दो है कि अुट कर दो दो ऐसे वाए चाना में ठीक हूँ बुड़े से पैर भी से लिए आपर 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 जदार्थ बेटा तुने जानता मैं तेरे को अधरे को बहुत प्यार करता हूं अब दू घर जा घर जा मा से कहना है कि मैं ठीक तार घर पहुंच लिया मा को बहुत फिकर होती है मेरी मैं कोतम बहुत फिकर करती है हुँ कि अधरी हुआ दू प्रणील अधरा के पैसे दे बहुत दार हो गए जो आधा वेत्स आप्ट आझा दो गदर प्रणीपने कट करेभा हुआ थेरून के बुड़क करते हैं जूना आद बुड़क करते है ये शीरी सिरुदेट ट्रॣ दुआ दुआ और दुआ लो आ गया बोर जला है दिल जला है जहां इस जलती दुनिया को छोड़ कर जाओं कहां आओ यहां आओ यहां शायर्यादम आईये तश्रीफ लाइये क्या हुआ नौकरी मिली कहां यार अरे नौकरी और डिगरी की बात अपने सामने मत कर राजा उने कभी नौकरी किया क्या राजा और आप हाँ राजा प्नाओ किया हुआ तढ़े झाला प्नाओ यहां आप हाँ राज़ राज़ करें राज़ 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 हम तो दिल जले हैं, हम तो मन चले हैं, हम सा कोई कहा दुनिया को छुटाने आए, हम दिवाने हम से है ये जहा हम तो दिल जले हैं, हम तो मन चले हैं, हम सा कोई कहा दुनिया को छुटाने आए, हम दिवाने हम से है ये जहा रात हसे मस्त समा, खोश्की से दिल है जहा रात हसे मस्त समा, खोश्की से दिल है जहा नाम किसी के भी परवाना ही कोई गम, सामने कोई आये है किसी ये गम, हम दमाने में नहीं किसी से करें कर दो ये जहा, दोचे हो जोचे है आए, हम दोझा हाँ जम है रिंदगारी थोगड़ी है जवारी लेले जम के मज़ा शार्य सिकनल मिलेना फिल ये खल मिलेना ऐसे बैठा है क्या आओ चलो क्यार करी है हम निकाने चार करी है ना किसी की उपरबंक नहीं को ये हम सामति को अए किसने ये तंप हम जमान में नहीं है इसी तैखरे राचा राजगरे ना लाजगरे हमी है राजगरे है भुष्यृ कॉ जटोगे शोलों पे चलेंगे भारेंगे ना कवे मसदीन ने रहे गश्ञिया चीलेंगे डूढेंगे हम वजी पहला रहे काल नहीं तिक्रित में रोज़ काल नहीं ना किसी के भी परवाल ना की कोई गम, सामते कोई आए है किसी ये दम, हम जमाने में नहीं किसी से करें राजा, राज करें हम है राजा, राज करें, राजा, राज करें हम है राजा, राज करें यंग मैं आज मैंने तुम लोगों को यहां इसलिए बुलाया है कि जिन्दगी की नई शुरुआत से पहले और पुलीस ट्रेनिंग की कड़ी मिहनत के बाद तुम लोग जिन्दगी का लुथ उठाओ, खाओ पियो, and have a nice time, boys. थोड़ा बचा के रखना हम लोगों कुछ खाये नहीं बराबर, थोड़ा रायता भी देना, रायता पीने की लेटना, यह दोनों कौन है, यह दोनों हवलदार इमानदार और हवलदार वफादार है, लगता है अपनी तारीफ हो रहे है, अपनी बात ही ऐसी है, जहां चार अपनी बात करते हैं, पूरी इंडिया में, तो खातू, हम कहते हैं, बारा साल में कच्रे की दिन भी फेड़ जाते हैं, पर यह दोनों 24 सालों से वही के वही है, लगता है कुछ जादा ही बोला, मैं इसको ठीक कर गया तो, यह बाई सा इसको उठाना नहीं हम लोग आ रहे ह बैदे का ओँगी नी, आरे बिल्कुल, पुलीस कमिश्ञरर बना दे, तो भी यह बर्दी नहीं बदले हैं, मैं तो बन गया था शाय ब इका, है रा Are, this die 큰 आ रहेगा, मैं बना इने धीक्र को भी नहीं बने तूद रही तू, सर, पश्छ नहीं बलिन के यह बना बने तूम कि एंडिल तुमिया हें अगाए पस देख रहे ही पाटी कैसे चल रही है सुपब डाद यह पार आउट ऐसे एक हो सब कुछ ठीक है जी सर्थ थेंकियू सर। सब ठीक। रहा हराम कमाल खाता ने इसलिए डगार आती तुम भी तो खा रहे थे। मेरे को नहीं आती है। क्या कर रहा यार यह। यार घर में बच्चे भी भूगे उनको नहीं खिलाओंगा क्या यह। कब तक मा मंगे खाते रहेंगे। कितना नीचे करना चुपाना यार। कितना नीचे करनूँ ग्रांट सौर पे जाओंगा। अड़े मोटू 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 मरता भी नहीं आद्मी यार। हवलदार इमानदार! हवलदार वफादार! यह क्या हो रहा है। सर आपकी तारीफ करे थें हमने लोग। अब लेकिन पीर तो औरत का फूलता है मुझे बिलकुल उल्लू का पठा समझ रखा है क्या कहा गए चारली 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 जो में गजिरा हाँ ले ले? I love you कि लूआ है कि अपिशुआ थे आप पिशोटी है यह आपका थी आपका थी आखिसे ने गारेकर नमट नवान रखिया नंबर दिखाई काया सिधार, गीता भाईया, मा का फिर से ब्लेड प्रेशर बढ़ गया है तु घरजा में डॉक्टर को लेके आता हूँ भाईया, तुम तो जानते हो मा की बीमारी की वज़े क्या है पापा का इतने दुनों घर ना आना मैंने उनके ओफिस में फोन किया था तो पता चला वो बीमार है माने कहा है तुम उस घर जाके मालूम करके आओ पापा कैसे है मैं उस घर जाओ अपनी बेज़दी कराने अगर तुम नहीं जाओगे तो मैं जाती हूँ अरे सिधार्थ बिठे आओ आओ हरिया काका मुझे पापा से मिलना है उनसे कहिए मैं आया हूँ पापा पापा तुम सब लोग मेरे बेटे की पीछे क्यों पड़े हो इस घर की सुक्षानती के दुश्मन आखे चाहिए क्या तुम्हें मेरे बेटे की एक गलती के कारण इस घर को और कितनी सज़ाद होगे तुम लोग मैं सिर्फ ये मालूम करने आया था कि मिस्टर कृष्णकान धर्मादी कारी कैसे है क्यूंके मेरी मां को उनकी बीमारी और अपनी बेटे की इज़त से जादा उनकी फिकर है और मुझे सिर्फ इस खर की इस खांदान की इज़त की फिकर है जिसके नाम पर एक बदनुमा दाख बन गए हो तुम लोग चले जाओ यहां से और खबरदार तो यहां दुबारा कदम रखा निकल जाओ यहां से चले जाओ फोरण आपके हाथों में लाल चुडिया बहुत अच्छी लगती है बेंच जी ले लो बहुत अच्छी है अच्छा ये दे दो अच्छा जी कितने हुए पुछ नहीं आप से जास्ती थोड़े लेंगे आज कर्मा चौत है पचास दे दीजी अच्छा पाप पाप जे जे जिए आपको रुक्मनी बेहन का व्रत खुलवा कर आना चाहिए था बर्सों से तो यही करता आ रहा हूं आज यहां पहले आ गया तो क्या फरक पड़ता है मा तुलसी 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 मा क्या हुआ मा को सिधार्ण डॉक्टर मुकर जी को लेख रहा हूं जल्दी तुलसी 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 तु सुभे उसे समझा दिया था कि आज करवा चोथ है घर जल्दी आ जाना दादी मा करवा चोथ सरफ इस घर में नहीं है कोई और जगह भी है आप अभी तक गह नहीं मैं चला जाओंगा तुलसी तुम लेटी रो नहीं नहीं आप फॉरण चले जाएए वो दिन भर की भूकी प्यासे आपको इंतिजार कर रही होगी जाता हूँ जाता हूँ गीता मा का खयाल रखना पापा शुक्रिया झाता हूँ झाता हूँ पारी कया झाता हूँ झाता हूँ रो मत बहु जो बात का बर्सों से फैसला नहीं हुआ वो आज हो जाएगा रो मत रो मत बड़े न्याय मूर्थी बने फिटते हो सारी दुनिया का न्याय करते हो अपनी पत्नी के साथ तुम्हारा ये न्याय है सवेरे सवेचारी भूकी प्यासी तुम्हारे इंसजार में बैठी है और तुम उसके साथ मा मैं जानता हूं रुक्मनी भूकी प्यासी है शायद तुम आप एक अच्छे बाप तो बन नी सके, कमसकम एक अच्छे पती तो बन के दिखाईए हाई ये प्राक्टिस कर रहे हो या डांस कर रहे हो वैसे अच्छे लग रहे हो कमश इस पंचिंग बैक की भी जबान होती तो ये जरूर कहता अरे यार घर का गुसा मुझ गरी पर क्यों उतार रहा है हाँ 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 इस प्रीक हँखए कर दो अगाल झाल झाल I love you में तो दीवानी हुए, सब तो इन उंगी दानी हुए में तो दीवानी हुए, सब तो इन उंगी दानी हुए खुश्वों तेरे आये खुर्वाके जुए के देखों सक्षे चुड़ुके ननके जर्णों से के सची तहानी हुए, में तो दीवानी हुए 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 मेरा धुए हुए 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 կह हाई बहारे, हाई बहारे, में लगे लगे, में लोगे, माउं की बारा सिक सगनी, कुछ कह रही है खामोश धरकर, चुड़ी पिजाओं में बजने लगे, आगा तुझे अपने दिल में चुपारू, साथी मेरे तुझे जो अपना बना रहूँ मैंने तो दीवानी हुए, सपनों की नानी हुए मैंने तो दीवानी हुए, मैं दो दीवानी हुए मैंने आपकर, और दो रिवानी हुए, मैं आपकर रिवाने चुपारा दीवानी हुए झाल जोले में अपना बना धर प्तरू आतर्वानी हुए हाँ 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 तुम का राँ के आदि एक Every शान आदे एक उर्डकी हाँ के आदे एक ए एक उर्डकी बन के बस जा, ऐसे इना सांसों में क्रिश्णा जगा डूड रही है, आपके तुझे ही, आपके ले रहे ही मुझे बोलना आए के लीना बिना तेरे चैना, आपके रही ही आपका भकती है मैं दो दीवानी हुई, कपनों की राश्य हुई खुश खुटे ही आए कुदबा के चौके से, देखू तुझे में चुचुके मन के ज़रों के से मैं तो दीवानी हुई मैं तो दीवानी हुई मैं तो दीवानी हुई तो दीवानी हुई प्रूश मों का आपके से तो दीवानी हुई मैं जर्प मैं तो normaal मैं तो दीवानी हुई तुम यह कैसे आएं तुम उपर कैसे पॉंची गौतम, जब से तुमने मुझे हाई लाव्यू कहा है, मेरा दिल और किसी चीज में नहीं लगता कहो ना, तुम मुझे प्यार करते हो ना इतनी सी बात कहने के लिए तुम सवेरे सवेर यहाँ पर आई बोलो ना, तुम मुझे प्यार करते हो ना हाँ तो फिर अब जल्दी से के दो जो तुमने कल जिम में कहा था प्लीज I love you फिर से जल्दी I love you इतना जोर से क्यों चिलाते हो सरा प्यार से सरा रॉमांटिक मूद में I love you फिर कब मिल रहे हो Gautam किस से बात कर रहे है बटे ओय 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 यह क्या प्यार करने का स्टाइल वो कमिशनर की बेटी है तेरे से तरीका भूच के प्यार करेंगी क्या करें दोसको आगे क्या मतला कुटा कुटा अरे यार क्यों भौक रहा है एक तो नौकरी नहीं हफता नहीं जेव में भेला नहीं कुछ मेलेगा क्या तेरे को अरे में अरे क्या करता यार तू भी कुटा वो भी कुटा कुटा कभी कुटे को काड़ता है क्या है और उसमें सब ग्यास भरी तो उसको काटेगा न तो उसकी ग्यास तेरे अंदर भर जाएगा तो गुबारी के तर उपर चला जाएगा है कि पास सुन नजीका आजबे आजबे यह विचारी की बहुत बुरी हालत है चार दिन से गयास खाकर और पानी पीकर जिंदा पेट बड़ा हो गया इसका तो इसके वासे कहीं से चार हड़ियां लेका रहा न अगर तू ने इसको मने से बचा लिया न तो कुटों के इतिहास वे तेरा नाव इंसानों से उपर लिखा जाएगा यह क्या कर रहे नहीं सुन दो सही यह कुट्टे को क्या बोला निराश होके चला गया अरे मैंने तेरे वास से बोला है चार दिन से भूका इसके वास से कहीं से चार हड़ियां चुरा किला आ तो क्या बोला बलता कुतेस राडियां मनते शरम निया तो कुटा नाला अ कुटा गया नला फंग जाने दाना क्यों कुटे के मूझ लग रहा एंट रहा है ठीक है लिखने नमस्थभाई से लिखाए तो कि याण पुब बाद कि एए एए वो फिर आगए यार एए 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 अलो अलो मैं आ रहा हूँ एख से ए ..... एकसीडन इस गाड़ी के मालिक का पता चाहिए ठीक है एए एक अप्ते के बाद पता ले जाना कल आकर पता ले जाना शाम को पता मिल जाएगा एक घंटे के बाद पता ले जाना आपको बता चाहिए न अभी देता हूं आप बैठे न सिक्स बाई फोर वसंद विहार मलाबार हिल बंबई और जाने का रास्ता भी बताता हूं देखिए यह जो मलाबार हिल बस्टेन पर आप उतरेंगे न वहीं से एक लेफ्ट रास्ता जाता है वहीं से चौथा बंगला है वसंद विहार आप समझ अरे चले गए यह कर दो यह कर दो मेर बाद कर दो पर दोगा दो दो पर दोगा है प्वाल प्रवार भाल आज पागल मेरा मंग है आभी जाँ साथिया आभी जाँ सर्द मौसं भी गतन के आज पागल मेरा मंग है आभी जाँ साथिया आभी जाँ बत दिल की में बता है तुझ कसी ने ऐसे लगाँ आभी जाँ साथिया आभी जाँ सर्द मौसं भी गतन के आज पागल मेरा मंग है आभी जाँ साथिया आभी जाँ साथिया आभी जाँ साथिया आभी जाँ कर दो कर दो दीवानी हुई है फरकन कैसे मिली नदर सुझ से आखे जरा देख यहां कैसा हुआ सर मुझे पे चैन कही ना गुलाएं ऐसी बेकरारी है सरत मासम भी का तन दूए आज पागे मेरा मन है आभी जा सथिया आभी जा सर्थिया आभी जाओे आभी जाओे आभी जा हाँ पागे मेरानी हाँ वेकरारे चन पाँ इस फिर्शारे रागे मेरा आभी जाओे इस तुम्趸 दुम्षर्णाओे नाँ सब्सक्राइब तर्फ पारी है सर्थ मॉसु भीगातन की आज पागल मेरा मंधु आभी जा साथिया आधिया सर्थ मॉसु भीगातन की आज पागल मेरा मंधु आभी जा साथिया आधिया आधिया साथिया क्यों चौक गई है मैं भी चौका करता था जब तुम आई लव यू कहके गायब हो जाती थी खैर मैं किसी का कर्ज नहीं रखता आज मैं तुम्हें ऐसा तौफा दूंगा जो तुम हमेशा याद रखोगी कुम्हें कर दो कर दो कर दो कर दो व्र अन्रव ओंगा कर दो हराम जाद है तेरे बाप की रोड है क्या बोला बें क्या बोला तू क्या बोला तू ने कुछ ने पिर से बोल क्या बोला तू कुछ भी ने बोल अपने आपको क्या समझते है तू हाँ इधर का दादा नाई राजा पुलिस फाइल में तेरा नाम पढ़ा आसे एरिया मेरे अंडर में है आइंदा अगर तेरी एक भी कम्प्रेंटर आइंश्पेक्टर यह आम रास्ता है तुमारा घर नहीं आम रास्तों से ही तेरी जैसी गंदगी साफ करना पुलिस वनों का काम है वर्दी के बल पर उचलने वाले पुलिस अफसनों से राजा डरा नहीं करता जाओ मैं दूआ करूँगा कि वो दिन जल्दी आए मैं पूछ सकता हूँ मेरा जुर्म क्या है किस बन्याद पर मुझे यहां लाए गया है बेना लाइसेंस के रिवन्वर रहना और गैर कारूनी खतरनाक जहर उटेशम साइनाइट बनाना अगर जुर्म नहीं तो क्या है ये जूट है चालीस गतलों के जिम्मेदार यूपी के खदर राक मुझे मुझे मुन्ना को अपने घर में छुपाना ये जूर्म नहीं तो क्या है ये किस ने कह दिया आपको बिलास राओ चौधरी केस से जुड़े तमाम पुलिस अपसरों की एक साथ हत्या ये सब क्या है ये बे बन्याद है तुम्हारे फार्म हाउस से मिले ये सारे काखसाद बताते हैं कि तुम विलास राओ चौधरी के सिर्फ प्या ही नहीं बल्के उसके तमाम गुनाओं के बरावर के साथ ही हो ये बिल्कुल जूट है अगर ये जूट है तो अलग अलग बैंकों में तुम्हारे नाम जो 25 लाग रुपे जमा है वो कहां से आया तुम्हारे पास बंबई में चार फ्लैट है फार्म हाउस है जिनकी कीमत एक करोड रुपे है वो कहां से आया आखिर विलास राव चौधरी अपने पीए को तंखा कितनी देता है देखो सकते हैं ना अब तुम्हारा बचना ना मुम्किन है तुमने जो भी लेडी इंस्पेक्टर को नशे की हालत में विलास राव चौधरी के खिलाफ कहा है वो सब उसने टेप कर लिया विलास राव चौधरी तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को छोड़ेगा नहीं और पुलिस डिपार्टमेंट तुमसे मार पीट कर सब कुछ उगलवा लेगा अब तुम्हारे पास एक रास्ता बचा है क्या तुम विलास राव चौधरी के खिलाफ सरकारी गवा बन जा देखो अब राव मत यह राज राज ही रहेगा हम तुम्हारी और तुम्हारे बीबच्चों की सिक्योरिटी की पूरी जिमेदारी लेते हैं जी क्या करना होगा यह हम तुम्हें वक्त आने पर बता देंगे जाने दो इसे क्या करने के बाद करने के बाद कहीं जाके ही रहते हैं इंस्पेक्टर कुडी चंगी है जोडिवी मस्ता बिडू क्यों चल्गे क्यों लाइसंस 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 इसकी गाड़ी चलाता है इंस्पेक्टर शुकला जी सर इसको लॉग अप में बंद करता हूं कि अधर उधर रीचे शुदर चल लाइस दो चार घंटे हावालात की हवा कि लागे छोड़ देना कर दो अब हो इंस्पेक्टर पानिकल जिससे तरी दुश्मनिया वह खुद आया है मेरा गुस्ता होरों पर क्यों निकालता है अगर अपनी मा का दूद्ध पिया तो बारा कर मेरे सब मुकाबला कर बार निकल साले बार निकल साले कि एप कि एप कि कि किस जुर्म है कि बिना जुर्म के आप किसी को अरेस्ट नहीं कर सकते समझें कि आइसेड अरेस्ट एम किसी को भी अरेस्ट करने से पहले वारन की जरूरत होती है कि तुम्हारे आफिसर को ये भी नहीं पता किसी को अरेस्ट आफिसर का च। आफिसर कि आप मैंने पूछा नाम क्या है तिरा सिधार्थ पूरा नाम पूरा नाम सिधार्थ कृष्णकान धरमादिकारी कौन है कृष्णकान मेरे पिता जी का नाम है तुझे कैसे मालूम वही तेरा बाप है कि अरेस्टिम नौ चार्ज और ड्यूटी पुलिस इंस्पेक्टर पर हम्ला मेरी इजादत के बगार इसकी जमारत नहीं होगी अजे प्रवा इसकान के जाँ वाई वो हर हाथ को काम और हर घर में पानी और बिजली यह हमारा चुनावी नारही नहीं था बलके आप लोगों के साथ हमारा एक वादा था और आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि हम अपना वादा हमेशा पूरा करते हैं इसलिए आप लोग बेफिक्र होकर घर चले जाईए लेकिन चौदरी साब आपको चुनाव जीते हुए तो दो साल हो गए अरे भाई देश में सांपरदाइक दंगे फसाद भी तो हो रहे हैं सेंटर के क्या हाल है यह तो आप लोग अच्छी तरह से जानते ही हैं हर छे महिने के बाद एक नया नेता चार MP को लेकर एक नई गौर्मन्ट फॉर्म कर लेता है और हम जब भी जनता के लिए कोई नई योजना बनाते हैं पता लगता है कि सेंटर में मनिस्ट्री बदल गई अब इन हालात में हम क्या करें भाई मौका भी तो मिलना चाहिए हां अभी तीन सारा और हैं और यह जो हमारी मौजूदा गवर्मेंट है ना अब आप देखिए गांए हम अपने जनता की सेवा किस तरीके से करते हैं अब आप लोग जाए चौद्री साहथ को किसी और मीटिंग में भी जाना है जी नमस्त्राइब स्वेशन्यवाद हुआ हुआ है तो आज तुमारी यहांँ आने के हिम्मत हो गई मुझे यहाँ मेरी हिम्मत नहीं, बलकर मेरी मजबूरी लाई है जानती हो तुमारी मजबूरी कितने पैसे चाहिए मैं पैसे बागने नहीं आया हूँ है सिधाद को पुलीस नी गिरीफ़तार कर लिया है और उसकी जमानत नहीं हो रही है, तो मैं क्या करू? आपके बेटे ने उन्हें गिरफतार किया है, तो तुम्हारे भाई ने जरूर कुछ ऐसा किया होगा, जिससे गौतम को अपना फर्ज निभाने के लिए उसे गिरफतार करना पड़ा, नहीं उन्होंने अपना फार्द नहीं, बल्कि अपनी दुश्मनी निकालने के लिए से धात भेया को गरफतार किया है पहन, गलती चाहे किसी की भी हो, लेकिन इज़त तो इस घर की ही दाव भी लगी है ठेरो करी करी करी। प्रप्राइब करना है सिधार्थ, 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 शुक्रिया क्या मैं पूछ सकता हूँ कि वो कौन सी वज़े थी जिसने आपको उसकी जमाना देने पर मजबूर किया। मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ मा, ऐसी कौन चीज़ जरुवात आ गई थी कि जिसने न्याय मुर्ति किस्नकान धर्म अधिकारी की बीवी मेरी मा को उस आवारा बच्चलन की जमाना देने के लिए पुलिस टेशन तक जाना पड़ा। क्यों मा क्यों। इसलिए कि उस आवारा मुजरिम के साथ तुम्हारे पिता का नाम जुड़ा हुआ है। और मैं नहीं चाहती थी कि जिसके साथ मेरे पती का नाम जुड़ा है, वो किसी पुलिस स्टेशन में एक लावारिस की तरह पड़ा रहे। शायद आप यह भूल रही है मा। यही हैं वो लोग जिन्होंने आपका सुख, आपका चैन, यहां तक कि आपका हक छीना है। यही है वो सौतर। एक बात तुम कभी मत भूलना बेटे। तुम्हारी मा को अपने हक से ज्यादा, अपने पती की इज़त कहीं ज्यादा प्यारी है। कहीं ऐसा नहों कि मा के गौरों के लिए जो लड़ाई तुम लड़ रहे हो, उससे तुम्हारी पिता की इज़त पर दाग लग जाए। यह बहुत ही इंपोर्टेंट और सिक्रेट डॉकुमेंट्स है। इससे आपको बिलास राओ की दूसरी गत्यवजियों की जानकारी मिलेगी। और रतलाम वाली फैक्टी के डॉकुमेंट्स मैं जल से जल पहुचा दूँगा। धरमादिकरी साब को बता दीचेगा। सुनियों, मेरे बीबी बच्चे को कुछ नहीं होगा ना। Excuse me, sir. Yes. Excuse me. Sir, this is drug purchase की फाइले, sir. Kulaba Police Station Inspector Gautham speaking. Gautham? Gautham? Mehenjali. Gautham, डैडी की तबित अचानक बहुत खराब हो गई है. जल्दी से आजाओ ना। अच्छा? क्या वह उने? पूछो मत, नफ्स ठक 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 चल रही है. तिल ठक ठक कर रहा है. He's very serious. जल्दी आजाओ ना। अगर serious हैं तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? किसी डॉक्टर को भेज़ दू? किसी डॉक्टर को भेज़ता हूँ? डैडी ने सरफ तुम्हें बुलाने के ले कहा हूँ? इडियर्ट, कमिशनर साब मेरे सामने खड़े हैं. कभी लाइफ में तरक्की नहीं करेगा. किसी ने सची कहा है, पहलवानों की अकल घुटनों में होती है. अब मैं क्या करोँ? कुलावा पुली स्टेशन इस्पेक्टर गॉतम है. आई वांट दे कमिशनर अफ पुलीस. अगर अंग्रेजी नहीं समझते, तो हिंदी में सुनो. मैं कमिशनर साफ से बात करना चाहती हूँ. ओके. एक्स्क्यूज मिजर. यो टेलफोन. किसका है? आपकी बेटी. हलो बेटी, क्या हुआ? डैडी, घर में चोरी हो गई है. चोरी हो गई? मैं अभी आता हूँ. नहीं, आपको आनगी कोई जरूत नहीं. बड़ी मामूल इसी चोरी है. और किसी मामूल इसी चोरी के लिए इतने बड़े कमिश्र कहा न? यसी तो नहीं हासे ही. किसे छोटे मोटे हवल्दार को भेज़ दीजे? हवल्दार को भीज़ दू? वो क्या इंक्वाइडी करेगा? हाँ, मैं इंस्पेक्टर गौतम को भीज रहा हूँ. हाँ, इंस्पेक्टर गौतम? वो, लेकिन अभी वो तो नया है. नया आपर आ कुछ नहीं, he's very efficient. एक बार किसी के पीछे पढ़ गया आना, तो फिर छोडता नहीं है. तो फिर उसे मेरे पीछे पढ़ने के लिए कहिए ना? क्या? मेरा मतला था छोड के पीछे पढ़ने के लिए कहिए ना? हाँ, हाँ, हाँ. समझ लो, तुमने फोन रखा, और अहाँ पहुंचा. Well done, well done. Ouch! क्या तुमने मतला था जाँ जाँ, बाँ, तुमने फोने के लिएawan, तुमने बाँ, रहाँ. तुमने धना, जाँ. मतला तुमने यहाँ. ये पिंदिया ये नजना करे क्या इंशारि ये पिंदिया ये नजना करे क्या इशारि ये पिंदिया ये नजना करे क्या इंशारि ये पिंदिया ये नजना करे क्या इशारि ये पंदिया ये नजना करे क्या इंशारि सुखता से इंशारि ये ये भाय क्या इंशारि सिर्फ यहां हम है और नहीं कोई दिर है जवाँ जाग यारमा राते सोई सिर्फ यहां हम है और नहीं कोई दिल है जवाँ जाग यारमा राते सोई पास मेरी आजार कैसी है ये दूरी कैसी ये बेशाबी कैसी ये मजबूरी मेदर दी गॉल में दी दास दी की पुछा ये बिंदिया ये कज़़ा तुरे का इशारी ती ये तंदेना ओ सचना तुझे ही पुखारी में वे पुटो प्रुछा ये तोबा मेरी कैसा दर्द दिया तूने शाम और सहर तर्द जिगे क्या किया तूने तोबा मेरी कैसा दर्द दिया तूने शाम और सहर तर्द जिगे क्या किया तूने क्यूं मुझे कड़ पाए बेख़बर दीवान यूं छलत ना जाए प्यार के पैवान कह जुना कह गजडा आगली लगजा ये पिंदिया थी गजडा करे क्या इशारे ये बंदरा ओ सजना तुझे ही पुखारे ये मैं नहीं जानू ये रब मेरा जाने दिना तुझे दे ये दिल नहीं पुखारे ये बंदिया थी गजडा करे क्या इशारे ये बंदरा ओ सजना तुझे ही पुखारे ये बंदिया थी गजडा करे क्या इशारे ये बंदरा ओ सजना तुझे जी पुखारे सिदार हाई तुम यह क्या करे हो मैं डॉक्टर के पास कही थी उन्हेंने कहा है सबसे पहले ये खुशकबरी बच्ची की बाप को देना खुशकबरी तुम मुझे छोड़ोगी तुने ना अरे तुम मुझे छोड़ो मेरी पैंट जल रही है अब आट महीने की बात तो है उसके बाद तुम अपने बच्ची को अपने आखों से देख लेना डॉक्टर खुशकबरी आट महीने यह सब क्या चक्कर है चक्कर तो हम दोनों के किसमत ने चलाया कितने मेसेज विजवाए बहुत स्मार्ट स्मस्ट आपने आपको माजी को देती हूँ यह खुशकबरे देखो तू अभी यहां से जाओ मैं प्रामिस तुम्हें कल आके मिलूगा प्ली एक मुझा हुटा में नमस्ते माजी अब मैं अपने मुझे क्या कहूँ आप अपने बेटे से ही पूछ लीजे न खुशकबरी ऐसी है अगर आप सुनेंगी तो खुशी से फूली नहीं समाएंगी अच्छा माजी मैं चलती हूँ बाई गीता अच्छा वह जो चारली ने मुझे तुमारा पता बता दिया अब तुम्हें हारूज आउँगी समझे बाई अरे रूज कौन थी यह मा वो सेल्स गल थी मा वो साबुन वाली साबुन अच्छा तो फिर तु इतना परेशान क्यों है परेशान और मैं नहीं मा क्या बात कर रही हो तुम तुम मा से कुछ छुपा रहा है सच सच बता यह लड़की कौन थी अरे मा वो रहा चलते हुए ऐसे मिल गई मैं और कुछ नहीं मा रहा चलते हुए और घर पहुंच गई बोल बता एकता को मेरे घर का पता क्यों दिया और क्यों मार रहा यार उसे बेकार में क्यूँ मारा है यार बेकार में सुभी सुभ्वी एकता गर पर आ गए थी मा और गीता के सामने बहुत ड्रामे किये मां जी ने के बच्चे की मा बनने सब्सक्राइब चिफ उनको सब्सक्राइब बनाते हैं मा बनने से पहले जाके बैक की but आपके साथ ओटल में आने का मसा ही कुछ और है, जितना भी खाओ, बस खाते हुआ एक्ता ये क्या कर रही हो तुम नमस्ते जी डॉक्टर ने ये सब चीजे खाने से मना किया है न तुम क्या हो अमेरी बेटी को अरे एक्ता, तुम्ने आउंटी-जी को बताया नहीं क्या हुआ जितने जितनकी गता वही तो आउंटी-जी वही जो एक्ता ने आपको बताना चाहिए था आ बाइदे एक्ता देखो मैं तुम्हारे लिए क्या-क्या चीज़े ले आया हूँ कच्छीकशन एडी तुम्हें खट्टी चीज़े खाने का बहुर चौक है ना, मैं जब कुछ रहा हूँ बाइदे में एक ता ये महना कॉन सा चल रहा है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाच्वा, चटा या नौवा महना चल रहा है नौवा महना, ओ मैं गॉड़ ये सब्टेम्बर महीन अई तो चल रहा है ना, तो फिर उफ, आटी जी, आपने तु मुझे धरा दिया था मैं उस कैलेंडर वाले नवे मैने की बाप नहीं कर रहा हूँ मैं तो वोबस्ते नौवा मुबारक से मुबारक से मुबारक से इटियोट्स देखो, तुमने वरसा जो भी किया है पीस, पीस बाइद वे, कौन थी ये? मेरी, अपनी आठी वो जिनका स्टुने में कोई नहीं है ना पती, ना बच्चे इन्होने ही मेरी परवरिश की है अच्छ वेरी बाट अच्छान टेखे, नमस्थे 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 जिस आउयावर मैं और अंजली शादी करना चाहते है बेटे हर बाप को उसकी बेटी प्यारी होती है मगर अंजली को मां खभी प्यार मैंने दिया है अगर वो खुश है तो मुझे कोई इत्राज नहीं मगर मैं ये नहीं चाहता कि अंजली के साथ भी वही हो जो धर्मादी काई के साथ इस मामने में मेरे पापा को बीच में मत लई है I'm sorry, Gautam तुम्हारी शादी की बात हो रही है तो तुम्हारे पापा की जिक्र तो आए का ही ना किश्नकान जी आए नहीं अभी तक बस आते ही होंगे देखो बैटे हम लोग लटके वाले हैं क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता हम से पहले लड़की के पिता की यहां होना जरूरी था अरे भई एक बेटी के सगाई से ज़्यादा जरूरी काम एक बाप के लिए और क्या हो सकता है अरे आप लोगों ने तो कुछ लिया ही नहीं मैं आपके लिए ठंडा लेकर आता हूँ मा अब तो आपको बता चल गया न कि पापा हम सब को कितना मांगते हैं देख यह खुछ सा करने का समय नहीं है वो ज़रूर आ जाएंगे तु बहाँ जाकर उन लोगों को समाल मैं उन्हें कब तक समालू मा मैं जानता हूँ पापा जान बुझकर नहीं आ रहे है आखिर मैं उन लोगों को क्या कहूँआ वैया वैसे भी मुझे यह लड़का पसंद नहीं है तु चुप कर देख खुछ सा मत कर जा बहाँ जा तू तुम्हें विशादी करने के लिए यहीं मर्द मिला था बहुत हो चुका अब चले मेरी बात तो सुनिये प्लीज मेरी बात तो सुनिये प्लीज देखो बैटे हम लोग उन में से हैं जो अच्छे खानदान के साथ रिष्टा जोड़ना चाहते हैं अले वो खानदान पहली बीव से हो या फिर दूसरी से खानदान उसे कहते हैं जिसका कोई जन्म दाता होता है एक बीवी और रखेल में फर्क होता है बेटे सदार्ट मेरा गिरे बन पकड़ने से कोई फाइदा नहीं अपने बाप से जाकर पुछो उसने तुमारी मा के गले में मंगल सुद्र पहनाया था यसे दिल बहलाने के लिए यसे कि अजुआने बाप का यसीा हूँlayा है पापा का है, पापा, पापा चलिए मेरे साथ, सिधार्थ, पेटा मेरी बात तो सुनो, आज तक वही तो करता आया हूँ, लेकिन आज मैं किसी के नहीं सुनूंगा, आपने उन लोगों को गीता के रिष्टे के लिए बुलाया था न, और उनी लोगों ने मेरी मा का रिष्ट आज उनकी और उनके खांदान की इज़त का नहीं, बलके मेरी मा की इज़त का सवाल है, सुनूंगा बेटे, समझारा मत मुझे, तादी मा, मैं आपके बेटे को अपने साथ लिये जा रहा हूँ, और आज आप उनने नहीं रोख सकती, आज तक आप बोलती रही और मैं सुन अपके मा रहा हूँ चुदे टुदेंगा है कर दो एंद है। करने लुटला करने दुट नुटी अब यह सीधे बैटना हैर क्यों हवाई जास के तरह टेक आफ कर रहा है टेक आफ नहीं कर रहा हूं वह दो दिन से हवा खाखाके और पानी पीपी के पेट में घैग भर गई यह वो निकाल रहा हूं समान नहीं तो कोई बाजू में सिग्रेट जलागा तो भाड़ सब फटेगा सब मेरो पर ओड़ा देगा तो एक काम का ना कोई गैस कंपनी में चला जा जा ना तेरे दर से गैस निकले तो खाने को कुछ पईसा तो मिलेगा अरे गैस से मेरी आत्मा निकल रही है बोले गैस कं क्या दोस्ता बोलता मर जा अरे इसके वास्ते परसु नहीं मा रहा था क्या अच्छा वो वाला है तो मरने से क्या हुआ तीन रुपए मिले सब समझते हैं यह पब्ली बहुत स्यानी हो गई है और तीन रुपए में एक प्लेट भजिया भी नहीं आता है एक काम का तू दू मेरे देश वासियो मेरे भाईयो इसको देखो यह आपके सामने अपाहेच लगना लूला मजबूर बैठा है यह बेकारी नहीं है यह सिपाई है यह हवलदार वफादार है यह जब अपने घर से निकलता था वर्दी पहिन कर तो चोर अपने घर में खुच जाते थे डाकू अब शुद्य की तया नरम होके रह गई तो आज यह अपने गाव आपर जाना चाहता है अपनी मा के पास लेकिन अफसोस इसकी माधेश की आखरी कुने में रहती है जहाना ट्रेन जाती है ना बस जाती है ना लौरी जाती है ना कोई सड़क जाती है और अगर मैं इसको बैल गाड़ी में बिठा कर लेके जाऊंगा तो यह चार जलम के बाद उधर पहुंचेगा तो फिर इसका इ एक ही इलाज है भाई अगर यह हवा में ओड़के वहां पहुंच जाए अच्छा हवाई जाज से जाना है जायर बात है लेकिन गरीब पुलीस वाला जो सारी जिंदगी बिना टिकट के बस में लटक के जाता था कभी आटो रिक्षा में बैटने की जिसकी ताकत नहीं थी वहाए जाजमें कहां से जा सकता है लेकिन हाँ आप लोग अगर मैरवानी करें तो यह अपनी मां के पाच जा सकता है हूँ भगां तुम्हेरा भला करें तुम्हारे बार बच्वों को सुखी रखें लावे लावे जरीप इस लिषी भरते जब ने इदर अबें इदर में ज़ाँ अब्य ठेरना यार अब्य ठेरता कि नहीं १ अब्य चुपक ना कि अधे देटे जा भाई देटे जा भाई दर बाई दर बाई दर भाई अधर बीचा कोई है अरे यह तो ठीक है यार पब्ली को बेकूप पड़ाता है अर। अर। हुआ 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 है एक सुन्दर लड़की को रात में अकेले खाले डिब्बे में सफर करना नहीं चाहिए। अकेली लड़की देखकर खाले डिब्बे में कोई भी अंदर आ सकता है। पास बैट सकता है। कहीं भी हात लगा सकता है। अपने बाप धर्मादीकारी को जाके समझा दे। जा उधरी कमिशन की रिपोर्ट सोच समझ कर दे। वरना एक निन वो घर से निकलेगा सही सलामत। लेकिन पहुचेगा तुकडे तुकडे होकर। सुनियों उस टब्बे में गुंडा बैटा है। वो गंदी गंदी बाते कर रहा है। वो कुछ भी करेगा और जानते हो वो वो पापा की कमिशन के बारे में कुछ कह रहा था। उसने धम्की भी दिया कि पापा के वो तुक्रे-टुक्रे कर देगा। मैं तज कह रहे हूँ। किस को कटेगा तू हाथ लगाएगा किस की तंग तोड़ेगा रहा हाथ लगाएगा लगाथ लगाएगा लगाथ कर तो आले आत लगाने की बात तो दूर अगर आख उठा के भी देखा तो तेरी दोनों आखे निकाल दूँगा चल्वाट अपे चाप आये ना अच्छा चलो भाया सुक्रिया वेया, वेया! आपको पता नहीं, आज अगर गौतम भाहिया नहीं हो तुछ इस नीचता पे उतर आया तुछ पापा का जरा भी ख्याल नहीं तुछे काश तु मेरे कोक से पैदा ही नहीं हुआ होता आप दूआ कहता दाएं यहीं यहीं तो शुछे ऑज़ा सिद्धार्थ इनसान को जिन्दगी में समझाते करने पड़ते हैं उसके बिना जिन्दगे नहीं चलती ये सुर्माई रात अधेरी से उचाले का एक समझाता है भेवे कितना खुबसुरत है क्या तुम अपनी जिन्दगी को इतना खुबसुरत नहीं ब्या सकते क्या शुबसुरत bringsth बड़री से ओूnd थाके तेरी बाहों में हर शाम लगे सिंदूरी तेरी बाहों में हर शाम लगे सिंदूरी हर शाम लगे सिंदूरी मेरे मन को महताए तेरी बाहों में हर शाम लगे सिंदूरी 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 तेरी बाहों में तस्देर प्रीत कच्छुं बनते ले इन अधरों से छलत न जाए इन अधरों से छलत न जाए यो अनधर अंगुरे तेरी बाहों में हर शाम लगे सिंदूरी तेरी बाहों में हर शाम लगे सिंदूरी कर दोने देरी बाहों में हर शाम लगे स yönख़ना अंधरी धक कम लगे सिंदू सुन्दर ताथा बहता तागर तेरे लिए है रूप की मांगर सुन्दर ताथा बहता तेरे लिए है रूप की मागर सिंद्र धनुष के रंग छुदा तेरे सुनी मांग सजा दो लोगे किली का अध यही है मिलने का आजा मिलके आज मिलके तोड़ी है यह दोड़ी आखे तेरी बाहों में हर शौन लगे सिंदूरी आखे तेरी बाहों में हर शौन लगे सिंदूरी आखे तेरी बाहों में हर शौन लगे सिंदूरी देखता हो बेशरम गंदी नाली के कीड़े तेरी ये हिम्मत के विलास्रा और चौधरी के सफेद दामन पर दाग लगाने की कोशिच करें डैडी बगवास मत कर तुझे शायद मेरी ताकत का अंदाजा नहीं देख लिया आपने प्यार करने वालों की ताकत का अंदाजा रखेल की ओलाद अपनी आउकाद भूल गया तू ये विलास्रा और चौधरी का थप पर तो सिरफ आने वाले तोफान का आगास है अंजाम बहुत प्यानक होगा ये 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 इम्मत मैं ऐसा हर्गिस नहीं होने दूगा उस हरामजादे की जंदगी में अंदेरा नहीं भर दिया तो मेरा नाम विलास्रा और चौधरी नहीं झौधर गलती मेरी थी जो तेरी बुगा के पास तुझे पढ़ने के लिए छोड़ दिया अम यह गलती नहीं होगी डैडी आपने इन चन तस्वीरों के तुकड़े-तुकड़े तुकड़े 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 दिये मगर शायद आप यह भूल रहे हैं, कि एक तस्वीर यहां भी है, मेरे दिल में, बढ़ा है हाथ, जीडा ले इसे, जीडा ले इसे आज के बाद तुकर से बाहर नहीं जा सकते यह खामोशी कहीं आने वाले तूफान से पहले की तो नहीं? हाँ, यह वही खामोशी है, जिसका अंत तुम्हारे खानदान की आखरी चीख से होगा नहीं, चौधरी साहब, सिधार्थ इतना कमजोर नहीं कि तुम्हारे कीदर भख्यों से डर जाए सिधार्थ सफेद दामन वाले चौधरी को यह बताने आया है कि तुम्हारे धपड का जवाब में उसी वक्त दे रेता मगर मैंने तुम्हारा लिहास किया क्योंकि तुम उस लड़की के बाप हो, जिसे मैं प्यार करता हूँ और हाँ, तुने जो मुझे गाली दी थी, उसका जवाब भी साथ लाया हूँ रखेल और की कोई जात नहीं होती चौधरी और नहीं कोई और इसी जायज और नाजायज आउलाद की मा कहलाती है वो तो सिर्फ मा होती है, मा मैं बेटा रखेल का इसे ही, अगर एक बाप का हूँ लेकिन तुने इस समाज को और देश को अपने खिनोंने पापों से गंदा करकी ये साबित कर दिया है ये तु एक बाप की नहीं, कई बापों की अलाद है खामोश हरामजादे जिला मत चौदरी एक दिन इसी चौकर से तेरी बेटी की डोली लेकर जाओंगा ये उस मा की अलाद का वादा है तुस्से अब तो ऐसी तबाही मचाओंगा के पूरे धरमदिकारी खानदान की नसली खत्म कर दूँगा प्रतलाम चौधी साथ की फैक्री से ही आ रहे होंगे हाँ नहीं वो पूरत धरमदिकारी सहाब ने ये पाईले मंगवाई होंगी नहीं ये मेरी परसेनल पाईल है परसेनल और कौन-कौन सी फाईले तुमने धरमदिकारी तक पहुचाई है मैं कोई नहीं लाओ मुझे दे दो मैंने पहुंचा देता हूँ नहीं यह मेरी परसल फेले हैं बस रगो मिस्तर सक्सेन अगर चौधरी साहब वफदार के लिए कुछ भी कर सकते हैं तो गदार के लिए कुछ भी करा सकते हैं हुआ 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 तो तू सरकारी गवाह बन गया हुआ चौधरी का डर नहीं लगा हुआ पुलिस के मार से डर गया हुआ हुआ फड़ उए तुआ उए पुआ कि जनाब धर्मादिकारी साहाब होली के शुब अफसर पर ऐसी शुब खबरे नहीं बढ़ा करते हैं नमस्ते भाबी आज हमने फिर से आपको एक बार चौका दिया ना इस बार तो आपने कहीं दर दर कैमरे लगा कर नहीं रखे हुए ना धर्मादिकारी साहब आज होली का दिन है पुरानी बाते भूल जाएं देखिए हम तो ठहरे पॉलिटीशन लोग हर उल्टी बात का कोई सीधा मतलब निकाल लेते हैं नहीं अब आपकी इंक्वारी से हमें तो कुछ फरक पड़ा नहीं तो क्यो ना इस बात का कोई फाइदा जाये कैसे वह ऐसे कि आप प्रेस में एक छोटा सा स्टेटमेंट दे दीजिए कि हमने विलासरों चौधरी के खिलाफ जो इंक्वारी की थी उसमें से कुछ ने निकला वह एक इमानदार आदमी है सचा आदमी है इस से मुझे अगले इलेक्शन में बहुत फरक पड़ेगा मुझे अफसे मंतरी जी आप अपना अगला एलेक्शन लड़ नहीं पाएंगा है तो आपको अभी वी उमीद है कि इस इंक्वारी में से कुछ निकलेगा हुजूर आज तो इंक्वारी का आखरी दिन है आखरी दिन जरूर है मेस्ट चोदरी लेकिन इस आखरी दिन में अधार को था है लेकिन वो तो पड़ा हुआ है मुर्दा घर में और मुड़े बोला नहीं करते हैं मुड़े दो नहीं बोला करते लेकिन कभी कभी मुड़ों का खून गातिल का पता अपने आप दे जातें क्या मतलब यह कि मरने से पहले बस की सीट के पीचे खुद सक्सेना ने अपने खून से लिखा था कि उसका खून आपने करवाया है कल मैं कमेशन के सामने अपने रिपोर्ट रख रहा हूं में सचोधरी इसलिए जी भरकर आज होली खेलीजिए क्योंकि यह होली आपकी जिन्दगी की आखरी होली है हेगे, हेगे, हुआ है कि तौन से के लिए लुण Friday है भंग, है। हृहाँ कौचuß पार लीज पमने करते कि लाइन स desired भारो मसभा बिटाओ म Prozent बीज Warmth बीज एंद हें लेल उन मिundम्नाês बीज प्लिज ले मीजिप लो बैं यिज देखि हाँ लुक्च बीज का हुग Kitty नद I इक मैं लेत ओटिए झाइन लेग मैं मिपोग उरनना सुद्रक मैं कुर्छा, कुर्णा कुर्णा अब बढाए, बढाए, बढाह गिरान खाए, एकल दिए! एता। खञाता। खड़र कि खाझा वे पिल्ड़ कि खाझा कि अशुक्क हुआ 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 है लगता है पुरानी दुश्मनी है हुआ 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 है एड़ा हो दोर शर ये अ करव दो दो तीज झार बुटा हो एड़ा हो जड़ा है कि दुनिया के अंदर दूस होतेले भाईयों में अगर प्यार की मिसाल राम और लक्षमा ने काइम की है तो एक मिसाल तुम दोनों की भी है लेकिन प्यार की नहीं नफरत की खून खराबे की और क्या दिन चुना है अपनी नफरत का धिंडोरा पीटने के लिए आज होली के द को मैं नहीं बांटा कि बलकि तुम्हारे इस बाप के कलेजे के टुकडे कर दिये उसके सपनों के मंदिर और उसकी उम्मीदों को चूर-चूर कर दिया जब किसी के घर बेटा पैदा होता है तो बाप धंका बजा बजा कर दुनिया वालों को बताता है कि मेरे यहाँ बेटा पैदा हुआ है जानते हो क्यों क्योंकि उसको लगता है कि उसका वर्ष बढ़ाने वाला कोई आ गया है लेकिन अफसोस मेरे दो बेटे मेरा वर्ष बढ़ाना नहीं चाहते बलकि उसको मिठाना चाहते हैं मेरे सर को फक्र से उचा नहीं बलकि उसको शर्म से जुकाना चाहते हैं क्या क्या सपने देखे थे मैंने कि भगवान ने मुझे राम और लक्षमन दे दिये लेकिन मैं भूल गया कि तश्रत जैसे किसमत सबको नहीं मिलती क्या फर्क रखा है मैंने तुम दोनों की परवरिश में अर्य अगर एकीन ही आता तो अपने इस बाप का सीना फाड़ कर देख लो इसमें गौतम के लिए प्यार भरा है तो उसे धायत के लिए महबत भी तुम्हारा आज ये बननसी बाप तुम दोनों से हाथ जोड़कर प्रात्रा करता है कि जिस इज़त को गैरों ने नहीं उचाला उसे अपनी नफरत की ठोकरों से धूल में मत मिलाओ दुनिया के समने मेरा तमाशा मत बनाओ परना याद रखना अपने बाप की इस बात को कि तुम्हारी इस हरकत के बाद दुनिया का कोई भी बाप भगवान से एक बेटे के बाद दूसरा बेटा नहीं मांगेगा मुझे तो दुख है कि इस दिन को देखने के बाद में जिन्दा क्यों हूँ शर्मातिये मुझे तुम दोनों पर कि अज़ दुम्हारी इस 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 दुम गोतम तेरे पापा कहा है आपरेशन थेटर में क्या हुआ उनको बोलना क्या हुआ उनको वो ठीक तो है आप चलिए मेरे साथ मुझे टाइट सिक्यूरिटी चाहिए मिस्टर पाड़न आई सिउ में मुझे दू आदमी चाहिए मेरी इजादत के बगएर कोई अंदर नहीं आएगा सिवाय ऑफिशल स्टाफ के इस एक प्लियर जी अलर्ट विलास राओ इस समय बनी बार्क वले बंगले में है नहीं अप्लाट्फार्म नंबर फेट के गाड़ी वीटी से धारा तेज जाएगी अ हूझ में इस फ्ली शूशिल सुशिल लिकरे ले ओल्ट कि आतर अपड़ जाएगी ज़ाएगी झाल, झाल, झाल विलासरा, अगर मेरे पापा अस्पताल से जिन्दा नहीं है तो तू भी जिन्दा नहीं बचेगा ए लड़की, कहा जा रही है यह पूजा के फूल है मैंने भगवान से मननत मांगी थी पापा जलजी ठीक हो जाए आप यह फूलन के सर की पास रखतीजे न तुम खुचाकर ही रखाओ मिमसाब यह लड़की कोई बात नहीं क्रिशन कान धर्मादिकारी को कुचले की साजिश में तेरे एक कुट्य को अंदर बंद कर चुको मैं अब तेरी बारी है तुना तुना कर दूए उनको होशा है रोक्टर कह रहे थे, अगर बारा घंटों में उनको होश नहीं आया, तो वो कॉमा में चली जाएंगे तुम उनके पास चा कर बैठो जाएंगे जाएंगे कर दो कर दो अब तो तेरी चिता ही जलेगी आप कोई फिकर मत करें सब ठीक हो जाएगा मैंने यहां के डॉक्टर्स को ओर्डर्स दे दिये हैं इनका अच्छे से अच्छा इलाज करें कोई कमी न छोड़े कृष्ण कांत धर्मादिकारी जैसे महापूरुष की जरूरत सिरफ आपको ही नहीं सारे समाज को है सारे देश को है किसी किसम की तकलीफ हो तो मुझे जरूर याद कीजिएगा थैंकि रॉक्टर्स तो यहां है तो किसी ने छुड़ाया ही होगा वैसे इस्पेक्टर यह हॉस्पिटल है और हॉस्पिटल में उची आवाज में बात नहीं करते हैं हाथ चल जाएगा छोड़ दो इसे जो अपने बाप को संभालो चलो रेवर बहिया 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 पापा को होशा गया हाथ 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 है नहीं उसे बचना नहीं चलिए चादरी साहब हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं हास्पिटल में बहुत सक्यूर्टी है उसका इंतजाम हो जाएगा वेट किसे पूछिए सेक्यूर्टी अठाई जा रही है सर वार्लेस बेवी बेडर आया है खेतवारी में दंगा हुआ है हम सबको पोजिशन समालने के लिए का आगया है पुलिस डिपार्टमेंट में और लोग नहीं है सर हमारे लिए ही ओडर ह सिद्धार्थ तुम्हें पापा ने बुलाया है कौतम हमत से काम लो सब ठीक हो जाएगा भाया पापा आपको बुला रहे है लगता है जो जिम्मेदारियां मुझे सौपी गई थी उन्हें मैं उन्हें मैं पूरा नहीं कर पाऊँगा वादा करो कि तुम दोनों मिलकर उन जिम्मेदारियों को पूरा करोगे वादा करो वादा करो सिधार, सिधार तुमारे पापा की जान खतरी में है क्या? मैंने खुद सुना है, मेरे डैडी कह रहे थे शायद, शायद इसलिए यहां से सिक्योरिटी हट आई गई है मैं सच कह रहे हूं यह उसी के लोग है मैं पैचानता हूं इन्हे हमें कमरा बदलना चाहिए जान को खतरा है मुझे दूसरा रूम चाहिए तो आपको सीनियर डॉक्टर से परमिशन लेनी होगी क्या? पापा हमें कमरा बदलना पड़ेगा इनकी जान को खतरा है डॉक्टर हमें इसी वक्त कमरा बदलना पड़ेगा क्यों? हमारे पापा की जान खतरे में कल सुभे तक इस देशभग्त कृष्नकान धरमधिकारी की चिता चलनी चाहिए संबल के क्योंग प्योंग तो वर्ध्जा नाही होश्यारी नाही हट्जा नाई तो इस बड़े के साथ तुम दोनों की खोबड़िया ओडा दालूंगा अरेस्ट हिम जल्दी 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 कि अलए है बाइस का लेड़िए अफयान जाए था हुआ है झाल वाले, वाले सुटाार्ट! झालाए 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 Cidat! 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 युदा वुलोग, पीछा करें! कौतम वुलोग, पास आ रहे हैं, गाडी टेस बगाओ! गाडी भीकप ने ले रही है! Shit! काड़ी की ठंकी खोल करके आग लगा दो गौतम उनने टंकी में आग लगा दी चारो तरफ आगे आगे सिधा तु कुछ जा मगर पापा सिधा तु क्या कि के अगा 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 है आज हम सब लोग जमा तो यहां इसलिए हुए थे कि आज विलासराव चौधरी एंक्वाइरी कमिशन की रिपोर्ट आने वाली थी लेकिन मुझे बताते हुए बेहत अफसोस हो रहा है कि उस रिपोर्ट को पेश करने वाले न्याय मुर्ती पिश्णकांत धर्मारीकारी अब हमारे बीच पू़ जो जो रिंए Lal चौशार आनी आनी वाली तू वाली अरहा है जा दूश। क्या सर अम्बूलन सुड़ाने के बाद हमें पता चला कि उसमें धर्मादिकारी नहीं था सर मिस्टर धर्मादिकारी we are proud of you धर्मादिकारी करते हैं कि उसी है वी त veil कस्ता्स किनु अचिम उन्य कैछ अच्चिछी टो 가지्जी काया फिलने जले कि कि अ, ब रिधा, कि उने प्रसेय है झाल झाल आपजय को दो कि अिए हारा है बार्ट कर दोटा है कर दो कर दो कर दो